Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ, इंट्राडे टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आप लोगों के लिए दो बेहतरीन स्टॉक लेके आया हूं जो आप लोगों को कल की डेट में धमाका करके दे सकते हो और अच्छा खासा प्रॉफिट भी दे सकते हैं। इन स्टॉक को वॉच लिस्ट में रखना, proper target proper stop loss दूंगा, उनको भी प्रॉपर नोट डाउन करना। और वहीं Nifty, Bank Nifty और स्टॉक ऑप्शन में ट्रेडिंग करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने upstox and Angel broking का लिंक दिया है, आप जाइए फ्री ऑफ कॉस्ट तरीके से demat account open करवाइए और हमारे साथ प्रीमियम टेलीग्राम में ऐड होके अच्छा खासा पैसा कमाइए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मार्केट अपडेट दे देता हूं। तो आप देख सकते हो मार्केट आज ऑल टाइम हाई नया बनाया। आज आप देख सकते हो जो बंद हुआ है हम उसे ही ऑल टाइम का हाई मान लेते हैं, बाकी ऊपर एक अलग भी है। आप देख सकते हो तेरह हज़ार आठ सौ तिहत्तर रुपये का ऑल टाइम का हाई है। लगभग हमें नब्बे जीरो पॉइंट नाइन जीरो परसेंट की हमें तेज़ी देखने को मिली। टॉप गेनर की लिस्टें देखेंगे तो बयालीस स्टॉक ऐसे थे जो पॉजिटिव देखने को मिले और आठ ही स्टॉक ऐसे थे जो नेगेटिव देखने को मिले, ठीक है। वहीं आप देखेंगे टॉप गेनर की लिस्ट है J J S W steel, Tata Motors, S B I, Titan और एस बी आई लाइफ, ये सभी कंपनियां काफ़ी अच्छी तरीके से मूवमेंट किया। टॉप लूजर की बात करते हैं तो आप देख सकते हो Hindustan Unilever, Sun Pharma, Cipla, Shree cement and Britannia, ये सभी कंपनियां टॉप लूजर में सबसे ऊपर रही थी, ठीक है। अब दोस्तों जो दो स्टॉक है प्रॉपर चार्ट पे ले जाके आप लोगों को समझाऊंगा। आप लोगों को अगर हमारा दिया हुआ टारगेट या स्टॉप लॉस समझ में नहीं आता है, आप लोग आपके हिसाब से भी प्रॉफिट बुक करके चल सकते हो। किसी स्टॉक से रिलेटेड चीज़ें पूछना है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, आपकी कमेंट का प्रॉपर तरीके से रिस्पॉन्स दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट स्टॉक है उसके ऊपर लेके चलता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों मेटल मेटल सेक्टर का जो स्टॉक है उसका नाम है टाटा स्टील। टाटा स्टील की बात करूँ तो आज लगभग पौने दो परसेंट की हमें तेजी देखने को मिली। पॉइंट में देखेंगे तो ग्यारह से बारह। क्लोजिंग प्राइस देख सकते हो छः सौ चौंतीस रुपये। प्रीवियस क्लोज छः सौ बाईस रुपये तीस पैसे। गैप अप ओपनिंग लिया था छः सौ अट्ठाईस रुपये पच्चीस पैसे। हाई लगाया छः सौ पैंतीस रुपये, ठीक है, और लो लगा रहा है छः सौ छब्बीस रुपये साठ पैसे। मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से यह स्टॉक ने मूवमेंट किया। वॉल्यूम देखेंगे तो करीबन एक करोड़ चार लाख क्वांटिटी का हमें trade volume number of share में देखने को मिला, मतलब इतनी क्वांटिटी आज हमें ट्रेड होती हुई देखने को मिली। बावन वीक का ही सोलह दिसंबर दो हज़ार बीस का है छः सौ उनचालीस रुपये पाँच पैसे का। बावन वीक का लो आप देख सकते हो तीस मार्च का जो ढाई सौ रुपये पिचासी पैसे का है, मतलब काफ़ी अच्छी तरीके से गैप बना के रखा है बावन वीक के हाई और बावन वीक के लो में। वहीं अगर हम देखते हैं दोस्तों आज का डिलीवरी पैटर्न तो आप देख सकते हो करीबन अठारह दशमलव चौंसठ परसेंट का डिलीवरी पैटर्न है। क्वांटिटी में आप देखेंगे दोस्तों तो उन्नीस लाख तिरपन हज़ार आठ सौ ग्यारह क्वांटिटी हमें देखने को मिल रही है, मतलब काफ़ी अच्छी तरीके से यह स्टॉक एक मोमेंटम के तौर पर काम कर रहा है अपना और अपने ट्रेडर्स को, अपने इन्वेस्टर को अच्छा खासा प्रॉफिट दे रहा है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए अपन भी चलते हैं चार्ट पे, क्या मोमेंटम मिलेगा कल के लिए देख लेते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो टाटा स्टील का जो स्टॉक है दोस्तों उसका मोमेंटम किस प्रकार से हो रहा है आप देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। ये जो चार्ट का पैटर्न है वो आपको देखने को मिल रहा होगा दोस्तों, ठीक है। उसके मोमेंटम की अगर मैं बात करता हूँ तो पहले बाइंग हुआ, गैप अप ओपनिंग लिया, प्रॉफिट बुकिंग हुई, प्रॉफिट बुकिंग जो रजिस्टेंस था दोस्तों जहां से उसी के लगभग यहां पर सपोर्ट बना, फिर वहीं से बाइंग हुई, ठीक है। फिर हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग के बाद फिर बाइंग का माहौल बना है। मतलब कल भी स्टॉक अपना एक अपसाइड का मोमेंट दिखा सकता है, क्योंकि अगर आप देखेंगे प्रॉफिट बुकिंग बाई के साथ गैप अप ओपनिंग लिया, प्रॉफिट बुकिंग के बाद सेलिंग आया, ठीक है। सेलिंग के साथ साथ स्टॉक में फिर से बाइंग बना, जो आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। फिर यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आया, अब स्टॉक कल के लिए फिर तैयार हो चुका है कि मैं कल ऊपर जाऊंगा, ठीक है। क्यों जाऊंगा? क्योंकि नीचे से प्रेशर बना हुआ है बाई साइड का। पाँच दिन की बात करता हूँ, पाँच दिन में स्टॉक देख सकते हो ढाई परसेंट की तेजी, एक महीने में स्टॉक ने करीबन आठ साढ़े आठ परसेंट की तेजी करी है। छः महीने की बात करता हूँ, छः महीने में स्टॉक ने करीबन संतानवे परसेंट का रिटर्न दिया है। मतलब स्टॉक काफ़ी एक्टिव और काफ़ी अच्छी तरीके से ट्रेड कर रहा है मार्केट में दोस्तों, ठीक है। तो चलिए टारगेट एंड स्टॉप लॉस जान लेते हैं। तो प्रॉपर तरीके से नोट डाउन करेगा दोस्तों, ठीक है। और वहीं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है upstox एंड Angelbroking का, demat account open करवाइए और हमारे साथ ट्रेडिंग करिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए अब मैं आप लोगों को एक लेवल दे रहा हूं दोस्तों, वहां से बाइंग पोजीशन बनाएंगे लगभग छः सौ अड़तीस से, ठीक है। यहाँ पर आप पोजीशन बनाएंगे, ठीक है। छः सौ तिरतालीस पे अपना प्रॉफिट बुकिंग जोन रहेगा, लगभग zero point eight, zero point nine percent का टारगेट रहेगा, ठीक है। ये अपने लिए काफ़ी अच्छा रहेगा पाँच पॉइंट का। और वहीं एसएल की अगर बात करता हूँ तो आप लगभग पैंतीस, छः सौ पैंतीस मतलब तीन पॉइंट का एसएल है, पाँच पॉइंट का अपना टारगेट है, जो अपने लिए काफ़ी सेफ्टी से काफ़ी अच्छी तरीके से प्रॉफिट बुकिंग करवाएगा दोस्तों, ठीक है। अब चलिए सेकंड स्टॉक के ऊपर लेके चलता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो सेकंड स्टॉक है पिरामल इंटरप्राइजेशन लिमिटेड, जिसे हम पीईएल के नाम से भी जानते हैं, जिसे हमने हमारे पेड टेलीग्राम में ये स्टॉक प्रोवाइड किया था। काफ़ी अच्छी तरीके से इसने प्रॉफिट बुक करवाया, ठीक है, जिसके लिए हमने ये स्टॉक आज के लिए भी रिकमेंड किया है। तो आप देख सकते हो दो परसेंट से ज़्यादा की तेजी, पॉइंट में देखेंगे तो तैंतीस से चौंतीस पॉइंट की क्लोजिंग प्राइस देख सकते हो चार सौ उनचालीस रुपये पिचासी पैसे। प्रीवियस क्लोज चौदह सौ छः रुपये ओपन हुआ दोस्तों, आप देख सकते हो चौदह सौ पंद्रह रुपये गैप अप ओपनिंग लिया, चौदह सौ अठहत्तर रुपये का हाई लगा रहा है, चौदह सौ लो, चौदह सौ दस रुपये का लो लगा रहा है। मतलब लगभग अगर देखें तो सत्तर पॉइंट का मोमेंट हमें अप और डाउन दोनों तरफ के मिला के देखने को मिल रहा है दोस्तों, ठीक है। उसी बेस पे अगर नीचे क्वांटिटी के ट्रेड होने का जो देखते हैं कि कितने क्वांटिटी ट्रेड हुई है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्वांटिटी लगभग बाईस लाख क्वांटिटी ट्रेड हुई है, बहुत कम। स्टॉक का बावन बिग का हाई देख सकते हो सत्रह लाख सत्रह सौ सत्ताईस का है, जो उनतीस जून का, जनवरी 2020 का है। वहीं पर बावन वीक का लो आप चेक कर सकते हो, मतलब कितना गैप बना हुआ है, स्टॉक चौदह सौ उनचालीस रुपये के प्राइस पे आके खड़ा हो चुका है, ठीक है। डिलीवरी इसका देखते हैं डिलीवरी पैटर्न, तो आप देख सकते हो पंद्रह दशमलव बाईस परसेंट का है। क्वांटिटी में देखेंगे तो तीन लाख तिरतालीस हज़ार एक सौ नौ क्वान्टिटी, मतलब इस स्टॉक के हिसाब से, ठीक है, काफ़ी अच्छा है, ठीक है। अब अपन चलते हैं चार्ट पैटर्न पे, क्या मोमेंटम मिलेगा ये भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पिरामल इंटरप्राइजेशन का जो चार्ट है वो काफ़ी अच्छा खासा मूवमेंट करते हुए देखने को मिल रहा है। अच्छे खासे की अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा फ्लैट रहा था, एकदम से तेजी आई, प्रॉफिट बुकिंग के बाद फिर एकदम से गिरावट आई, फिर थोड़ी सी बाइंग के साथ फिर गिरावट आई। तो स्टॉक में देखिए जो गिरावट आई है चौदह सौ अठहत्तर के लेवल से लगभग चौदह सौ चालीस चौदह सौ पैंतालीस के बीच में स्टॉक बंद हुआ है। तो लगभग गैप देखेंगे तो तीस पॉइंट का है। सबसे पहले यह स्टॉक खाली तीस पॉइंट के गैप को फिल करेगा, फिर हो सकता है कि थोड़ा हाई बना के, नया हाई बना के स्टॉक गिर सकता है, क्योंकि कुछ कैंडल्स पे ऐसे वॉल्यूम है जो इंडिकेटर्स है वो भी प्रॉपर तरीके से ऐसे ही सिग्नल प्रोवाइड कर रहे हैं, जिससे पूरी तरीके से हंड्रेड एंड वन परसेंट ऐसा होने का चांस है। पाँच दिन की अगर मैं बात करता हूँ, पाँच दिन में देख सकते हो जीरो पॉइंट थ्री फाइव सेवन की रिटर्न दिया है स्टॉक ने, एक महीने में डेढ़ परसेंट का। छः महीने की बात करता हूँ, ऊपर नीचे होते हुए स्टॉक ने साढ़े तीन चार परसेंट का ही रिटर्न दिया है। मतलब नॉर्मली तरीके से स्टॉक ने ट्रेड किया है अपने छः महीने के सेशन में, ठीक है। बाकी लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक आप लोगों के लिए बेस्ट हो सकता है, जिसमें आप इन्वेस्टमेंट करके अच्छा खासा पैसा, स्विंग ट्रेड में भी अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसका भी टारगेट एंड स्टॉप लॉस जान लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर प्रॉपर तरीके से आप लोग यहाँ अपना टारगेट स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलना, ठीक है। अपन स्टॉक को लगभग बाय करने के सोच रहे हैं दोस्तों, जो टारगेट जोन मिला है उसके हिसाब से एक बाइंग पोजीशन काफ़ी बेहतरीन है चौदह सौ बावन रुपये पे। इसके अकॉर्डिंग अगर हम बाय करके चलेंगे तो शानदार है। अब देखिए गैप को फिल करेगा ना तो अपन चौदह सौ अठहत्तर के अंदर अंदर अपना प्रॉफिट बुकिंग जोन रखते हैं, जो लगभग चौदह सौ बासठ का होगा, ठीक है। और चौदह सौ सत्तर के बीच में आप सेकंड जोन रख सकते हो, लेकिन अपन एक ही के साथ चलते हैं, दस पॉइंट अपने लिए काफ़ी होगा, ठीक है। और स्टॉप लॉस की अगर मैं बात करता हूँ, थोड़ा स्टॉक रिवर्सल लेता है तो जो सपोर्ट रहे वो चौदह सौ पैंतालीस का लेके चलते हैं सात पॉइंट का, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो चौदह सौ पैंतालीस का टारगेट है, वो क्लोजिंग प्राइस है, तो ये सपोर्ट का काम बेहतरीन तरीके से कर सकता है, ठीक है, जो अपने लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी अच्छी तरीके से मोमेंटम जनरेट करेगा। तो दोनों ही स्टॉक दोस्तों बाय साइड के हैं, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड भी ऐसे ही कह रहा है, मार्केट में सिग्नल भी ऐसे ही मिल रहे हैं, सभी चीज़ें अच्छी है दोस्तों। बस आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को प्रॉपर समझ के ट्रेड करना है। वही हमारा टेलीग्राम का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि डेली बेसिस पे इंट्राडे की टिप्स और मार्केट अपडेट तो लाते रहते हैं। और आप लोगों को कुछ भी चीज़ें पूछना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, आपकी कमेंट का रिप्लाई जरूर दिया जाएगा, ठीक है। Thank you दोस्तों।